नमस्कार दोस्तों, मैं Soumyo Roy और मैं आप सब लोगों का स्वागत करता हूं मेरे YouTube चैनल पे। दोस्तों, चारों तरफ हर किसी का डिमांड है forex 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 forex. Sir forex पे वीडियो बनाओ, सर Forex के बारे में जानना है। तो चलिए भाई लोग, आज मैं फिर से आप लोगों के सामने हाजिर हूं। मैं आज फिर से बात करने वाला हूं Forex के बारे में। पिछला जो पांच वीडियोस मैंने डाला Forex के बारे में मेरे चैनल में, मैंने आप लोगों को कुछ बेसिक फंडास दिए, कुछ बेसिक चीज जो आप लोगों को जानना है, जो आप कोई भी Forex ट्रेडर को जानना चाहिए। जो नहीं जानते हैं then you are making a big mistake, but it's never late, you can start, ठीक है। लेकिन जो लोग Beginners हो, मेरा जो वीडियोस, ये सब जो वीडियोस है डायरेक्टेड है उन्हीं लोगों के लिए। जो प्रोज है उन लोगों को भी ये वीडियो कोई हानि नहीं पहुंचाएगा, लेकिन ये सब वीडियोस जानना जरूरी है, क्योंकि मैंने आप लोगों को ये बताया था कि Forex जो है मैं एकदम बिगिनिंग से स्टार्ट करूंगा, धीरे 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 हम लोग आगे बढ़ेंगे। तो दोस्तों, आज Forex का पहलू का ये छठा एपिसोड आप लोगों के लिए, और आज मैं बात करने वाला हूं Forex Orders के बारे में। कितने तरीके के Forex Orders होते हैं इसके बारे में आज मैं बात करूंगा। तो आप लोग देख रहे हो मेरे स्क्रीन में जो है market order, stop order, stop loss और लिमिट ऑर्डर, ये चारों के बारे में मैं आगे आगे आप लोगों को बताऊंगा। मैं आप लोगों को एक्सप्लेन करूंगा क्या मतलब है, आप लोग देख सकोगे क्लियर एवरीथिंग। और जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है वो है कि मैं आप लोगों को Olymp Trade का प्लेटफॉर्म में भी दिखाऊंगा कि how एग्जैक्टली आप लोग इसको, इस Orders को यूज करके trading कर सकते हो। तो चलिए चले जाते हैं मार्केट ऑर्डर पे। मार्केट ऑर्डर का मतलब क्या है? मार्केट ऑर्डर का मतलब यही है कि you are there in the market, आपका जो व्यू पॉइंट है, चाहे वो बाई हो, आप अनुमान कर रहे हैं कि मार्केट अपवर्ड ट्रेंडिंग हो रहा है, प्राइस लोअर है और आपको बाई करना चाहिए, जब ऊपर जाएगा सेल करोगे, ये आपका व्यू पॉइंट हो सकता है। आपका व्यू पॉइंट ये भी हो सकता है कि प्राइस बहुत ज्यादा बढ़ गया है, अभी मैं सेल कर दूंगा तो मुझे यहां पे बढ़िया profit होगा। लेकिन बाइंग और सेलिंग के लिए एक बेस्ट प्राइस होना चाहिए, जिसको हम लोग बोलते हैं कि मार्केट ऑर्डर। मतलब आप हो खड़े मार्केट में हो and you are waiting for the best price available to make a decision, either you want to buy low और you want to sell high. ठीक है, इसमें क्या हो सकता है, आप कभी भी मार्केट में घुस सकते हो, कोई भी चार्ट देख के, कोई भी एसेट देख के आप मार्केट में घुस सकते हो और आप Trade एग्जीक्यूट कर सकते हो। इसमें सबसे बढ़िया एडवांटेज यही है कि you are sure, you are 100% sure आपका इंडिकेटर्स, आपका टेक्निकल एनालिसिस, आपका फंडामेंटल एनालिसिस, सेंटिमेंटल एनालिसिस, जो भी आप कर रहे हो, which sums up and tells you that you are good to go, make your decision, take your pick and you can go ahead and execute a trade. सिर्फ एक यहाँ पे चीज जो आप लोगों को मैं बताना चाहता हूं वो है कि आपको एक प्रीमियम देना पड़ता है। प्रीमियम मतलब क्या है? एक जो है ब्रोकरेज चार्ज। Forex में ब्रोकरेज चार्ज बोल के एक चीज होता है। आप सोचो Trade ओपन कर रहे हो, इसका जो आपको जो अवेलेबल करा रहा है, ये जो प्राइस आपको अवेलेबल करा रहा है, ये जो प्लेटफॉर्म में जो भी चीजें हैं वो सब जो अवेलेबल हो रहा है उसका एक प्रीमियम या एक ब्रोकरेज चार्ज आपको देना पड़ता है। इसको कहा जाता है दोस्तों कुल मिला के market order. You are in the market, you are just waiting for the best price and then you are gonna execute your trade, either buy or sell, and you are good. Okay, चले जाते हैं नेक्स्ट टाइप ऑफ ऑर्डर पे। लिमिट ऑर्डर का क्या मतलब है? लिमिट मतलब ये एक बहुत ही सेल्फ एक्सप्लेनेटरी वर्ड है। लिमिट मतलब you are trying to limit something. ठीक है, लिमिट स्टॉप लिमिट हो सकता है, या तो आप लोग बोल सकते हो कि लॉस लिमिट भी हो सकता है और profit का भी लिमिट हो सकता है। जैसे मैं आप लोगों को डिजिटल ऑप्शन में हमेशा ये बताया हूं कि भैया चार्ट जो है नीचे से ऊपर के तरफ जा रहा है, लेकिन ये आसमान छू नहीं सकता, उसको नीचे आना ही आना है। तो इसी को क्या बोला जाता है कि आप सोचो सौ डॉलर ओपन करके एक ऑर्डर प्लेस किए हो, बाय किए हो, सबसे कम प्राइस में आप बाय किए हो हंड्रेड, और आपका ये मानना है कि आपको सेल करना है मैक्सिमम profit में। मैक्सिमम profit का भी एक लिमिट होता है, one hundred percent, two hundred percent, three hundred percent, four hundred percent. तो आपने लिमिट सेट किया सेल का फोर हंड्रेड डॉलर्स। जब आपका वन हंड्रेड डॉलर बढ़ते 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 फोर हंड्रेड होगा, ऑटोमेटिकली आपका Trade जो है वो एग्जीक्यूट होकर क्लोज हो जाएगा and you will get your profit. तो इसको बोला जाता है एक तरीके का ऑर्डर जिसको हम लोग बोलते हैं limit order. It can be you are executing a trade, price ऊपर जा रहा है तब आपने लिमिट ऑर्डर लगाया, या प्राइस नीचे जा रहा है, इसका मतलब क्या कि आपका प्रेडिक्शन के अगेंस्ट मार्केट जा रहा है, then also you can save your ass. कैसे आप कैसे अपने आप को बचा सकते हो? आप एक लिमिट कर लिए, सेफ साइड सौ डॉलर आप इन्वेस्ट कर रहे हो, आप ये चाहते हो कि अगर मैं profit करता हूं तो फोर हंड्रेड डॉलर अगर profit हो गया मेरा, फोर हंड्रेड परसेंट Trade मेरा क्लोज हो जाए ऑटोमेटिक। वैसे ही लॉस का भी लिमिट रखना चाहिए, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। आप लोग अगर मेरा इंस्टाग्राम चैनल फॉलो कर रहे हो तो आप लोगों को पता ही होगा कि मैंने कुछ दिन पहले एक कार्टून डाला था जिसमें मैंने दिखाया था कि एक ट्रेडर बोल रहा है I really forgot to set my less limit और loss limit, not less, loss limit, और उसके हाथ में कटोरा आ गया। तो इसका क्या मतलब है? आप अपने लिए सेट कर सकते हो, सौ डॉलर इन्वेस्ट किए, profit हो तो चार सौ डॉलर कमा लिए, अगर लॉस हो रहा है, अगर मार्केट आपके अगेंस्ट जा रहा है, हो ही सकता है, आपके हाथ में कुछ नहीं है ना मेरे हाथ में है। दुनिया का कितना भी बड़ा ट्रेडर हो जाए, बफेट साहब भी आ जाए तो भी कुछ कर नहीं सकते। मार्केट तो मार्केट है, रेस्पेक्ट सबको करना पड़ेगा। उस जगह पे आप लॉस लिमिट भी सेट कर सकते हो। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यही है कि आपने पचास डॉलर का एक लॉस लिमिट रखा कि जब ये पचास डॉलर नीचे चला जाएगा तब मैं ऑटोमेटिक Trade क्लोज करने का ऑर्डर पहले से सेट करके रखूंगा कि मेरा पचास डॉलर एटलीस्ट सेव हो जाए और मैं अगला Trade में वो निवेश कर सकूं, है ना। सिंपल हिसाब है। अभी इसका एडवांटेज डिसएडवांटेज आप लोग पढ़ सकते हो, आप लोगों को समझ में आ ही गया होगा, ठीक है। तो इसीलिए जो है कि profit लिमिट और लॉस लिमिट हम लोग यूज करते हैं Forex में, जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है। आगे चले जाते हैं स्टॉप ऑर्डर पे। स्टॉप ऑर्डर का मतलब क्या है, आप लोग ध्यान से मेरे स्क्रीन पे देखिए। स्टॉप ऑर्डर का मतलब यही है कि कोई भी ट्रेडर को मार्केट का जो शनिदेव जब मार्केट के ऊपर विराजमान हो जाते हैं, उससे अपने आप को बचा के घर घुसने के लिए हम लोग स्टॉप ऑर्डर यूज करते हैं कि आपको प्रोबेबल कोई लॉस ना सहना पड़े। तो यहां पे दो तरीके के स्टॉप ऑर्डर है, एक लॉन्ग पोजीशन के लिए, एक शॉर्ट पोजीशन के लिए, ठीक है। लॉन्ग और शॉर्ट का मतलब क्या है? आप लोगों को यह लग रहा है कि भाई ये क्या बता रहा है। लॉन्ग मतलब है कि आप ये हिसाब लगाए हुए हो कि आपका जो Trade है वो अपवर्ड मूविंग होगा, means the market is on a steep upward rise. और जो शॉर्ट पोजीशन है उसका मतलब है कि मार्केट नीचे के तरफ जा रहा है and you are going to close your position. ठीक है, तो यहाँ पे आप लोगों के लिए बहुत बढ़िया एक एक्सप्लेनेटरी डायग्राम मैं रखा हूं। तो इसी में हम लोग देख सकते हैं कि कैसे यहां पे बाई ऑर्डर, यहां पे स्टॉप ऑर्डर लगा हुआ है, कैसे यहां पे बाई लिमिट और सेल लिमिट भी यहां पे लगा हुआ है, है ना। तो बहुत ही सिंपल चीज है, यू हैव टू अंडरस्टैंड। जब लॉन्ग पोजीशन है, सेल स्टॉप ऑर्डर का मतलब यह है कि you will open position upwards long position में, मतलब आप अनुमान ये लगा रहे हो कि चार्ट ऊपर की तरफ जाएगा। ठीक है, और जब शॉर्ट पोजीशन है, स्टॉप ऑर्डर का मतलब है कि you are going to save yourself from any kind of Shanidev का आक्रमण से, यू विल क्लोज पोजीशन। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं और इस वीडियो में मैं आप लोगों को यह बताना चाहता हूं कि एक बहुत ही बढ़िया मैं चीज शुरू करने जा रहा हूं जिसका सिंपल और सबसे सिंपल तरीका है कि आप लोगों को सिर्फ कमेंट करना है। आप लोगों को कमेंट करना है और कमेंट ऐसा होना चाहिए कि जो एक लाइन या दो लाइन नहीं, डिस्क्रिप्टिव कमेंट होना चाहिए। रिसर्च कीजिए, रिसर्च करके देखिए। और मैं और एक चीज बता देता हूं कि कमेंट करने पे आपको क्या मिलेगा। कमेंट करने पे आपको मिलेगा $150 कैश। जो बेस्ट कमेंट करेगा उन शख्स को मैं डेढ़ सौ डॉलर दूंगा एक लकी ड्रॉ के माध्यम से। हर दो हफ्ते में मैं एक-एक वीडियो का जो सवाल मैंने पूछा है, जो सवाल मैं पूछने जा रहा हूं आज, दो हफ्ते में इसका मैं विनर घोषणा करूंगा। ठीक है, तो आज का सवाल है, बताइए आप लोग कि Forex trading करने में, मतलब when you are trading forex, list down 5 specific points and describe them, why you think they are important.
that every beginner every beginner who starts trading in forex market should and must adhere with या फॉलो करें। फिर से मैं क्वेश्चन दोहरा देता हूं हिंदी में। सवाल यह है कि कोई भी बिगिनर जो Forex में अपना पैर रखने को जा रहा है, जो Forex मार्केट में निवेश करने का सोच रहा है या Trade करने का सोच रहा है, ऐसा पांच पॉइंट बताइए और उसको डिस्क्राइब कीजिए कि आपके हिसाब से क्यों ये लगता है कि एक बिगिनर को ये सब चीजों को ध्यान में रखना चाहिए जब वो Forex मार्केट में पहली बारी अपना पैर रख रहे हैं, ताकि उनको फ्यूचर में profit और उनको बढ़िया सीखने को मिले और लाभ कमाने को मिले। जो सबसे बढ़िया कमेंट करेगा, पांच कमेंट मैं बताया हूं, पांच पॉइंट्स देना है, डिस्क्रिप्टिव पॉइंट्स देना है। कमेंट सेक्शन में जाइए, डिस्क्राइब कीजिए पांच पॉइंट्स को एक के बाद एक। टाइम लीजिए, दो हफ्ते का टाइम है, आज से दो हफ्तों में मैं जाऊंगा लाइव और जो सबसे बढ़िया कमेंट किया होगा उस शख्स को मैं अपने तरफ से देने वाला हूं 150 डॉलर्स कैश प्राइज। तो दोस्तों ध्यान में रखिए, कंपटीशन आते रहेगा। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को Share कीजिए और अगर ये वीडियो आप लोगों के लिए बढ़िया है, अगर ये वीडियो से कुछ सीखने को मिला है तो वीडियो को Like जरूर कीजिए। आज के लिए इतना ही, नमस्कार।